दक्षणे लक्षमनो यश्य बामे चजन कात्मजा पूरतो मारूती यश्य तम्बंदे रगुनन दनम प्यारे मित्रों जैश्यराम जैमातादी वास्तु रचना के अनुशार वास्तुकारों का ऐसा मत है और एक नहीं अनिका अनिक वास्तुकारों का ऐसा मत है कि जब अनिक प्रकार के पुर्णों का उद्य होता है तब जाकर के कहीं भवन का सुख प्रत्यक व्यक्ति को प्राप्त हो पाता है और एक बात और आपको बताऊं भूमी का चैन भी हमको इस तरह से करना चाहिए कि जिस भूमी पर रहने से हमको लाब की प्राप्ति हो बहुत से व्यक्ति जल्दबाजी में मकान तो बनवा लेते हैं परन्तु मकान बनवाने के बाद में वो पच्टाते हैं कि जितना सुकुन को किराय के मकान में मिल रहा था या जितना सुकुन को पहले अपने मकान में मिल रहा था यहां पर आ करके तो वे सारे के सारे सुखी बेकार हो गया फिके हो गया, सब बेकार हो गया तो उसका कारण क्या होता है जी हां हम आज आपसे चर्चा कर रहे हैं कि यदि आपका मकान कहीं अंडाकार अर्थात गोल आकार की भूमी पर बना हुआ है तो निशन्दे आपको लाब की प्राप्ती नहीं होगी बलकि आपके जीवन में हानिया ही हानिया ऐसे इस्थान पर ऐसी भूमी पर मकान बनवाने के बाद में वहां पर रहना जो व्यक्ति रहेंगे उनके जीवन में कभी भी प्रगत के मार्ग अग्रसर नहीं होंगे रोग भी हो जाएंगे उनको अनेक प्रकार से सारीरिक मानसिक और आर्थक व्याधियां सताने लगेंगी उनके जीवन में सदेव क्लेश ही क्लेश आता रहेगा परिवार में प्रशनता नहीं रहेगी क्योंकि यह भूमी का दोश है भूमी वह अंधाकार है वह गोल भूमी है तो ऐसे भूमी का त्याक कर देना चाहिए इस भूमी पर केवल देविस्थान अर्थाते दिया आप मंदिर बनवा देते हैं तो आपके जीवन में लाब ही लाब आएगा और उस गोल इस्थान पर उस अंधाकार स्थान पर मंदिर बनवाने के बाद में परमात्मा आपकी अनेका अनेक तरह से रक्षा करेंगे आपको लाब ही लाब प्रदान करेंगे आपके जीवन में कभी भी बिसम पर स्चितिया नहीं आएगी यदि आप ऐसे भूमी का त्याक करके वहाँ पर मंदिर या वहाँ पर किसी भी NGO को कोई संस्था को जो संस्था निसुल कुरूप से किसी का कारे करती है हित करती है भला करती है ऐसे को आप डोनेट कर देते हैं दान कर देते हैं तो आपको लाब मिलेगा अगर आप ऐसी अंडाकार भूमी पर अपना मकान बना करके रहते हैं तो आ करें हमसे डाइरेक्ट बात करें हमारे स्क्रीन पे नंबर चल रहे हैं और इसके साथ साथ एक महत्वपूर्ण बात कि हमारे इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा जिससे आपको नया वीडियो राप्त होता रहें नई नई जानकारियां आपको मिलती रहें त तब तक के लिए दीजिए इजाज़त जै माता दी जै मागंगे